हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका किसान बागवान चैनल पे। तो आज मैं दिखाऊंगा आपको ये वाला पेड़, आप देख सकते हैं इसकी प्रूनिंग थोड़ी मैं आपको दिखाऊंगा, कोशिश करूंगा कि ऊपर तक इसमें दिखा सकूं आपको मैं। उसके लिए जो है मैं आज अपने साथ केल्टा भी ले आऊँ, इससे जो है दो तीन फुट जो है आदमी ईज़िली ऊपर जा सकता है। अगर आपको ऐसी दिक्कत आ रही है तो इसकी हेल्प ले सकते हैं, या जो ड्रम होते हैं उसकी हेल्प आप ले सकते हैं अगर आपके पास जो है सीढ़ी का नहीं है, या फिर मैंने आपको लंबी कैंची के बारे में बताया। तो करते हैं इस वाले पेड़ की प्रूनिंग स्टार्ट। सबसे नीचे नीचे वाले टहने से जाएंगे हम, क्योंकि मैंने पहले भी है दूर से वीडियो बनाई पर वो उसमें क्लियर पता नहीं लग रहा है। तो अब मैं नॉर्मली जैसे मैं बनाता हूँ उसी तरह से जो वीडियो बनाऊँगा। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, ताकि इस तरह के जो वीडियो है आप लोगों तक पहुँचते रहे। तो करते हैं नीचे से स्टार्ट इसको। ये आप देख सकते हैं इसमें सबसे पहले ये वाली ब्रांच है, यहाँ पर इसको बैक कर दिया था। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है इसमें सेब भी लगे थे, यहाँ आप देख सकते हैं, और पिन्ने आ गई है, तो इतना दूर मुझे नहीं चाहिए, तो मैं इसे यहाँ से जो है बैक कर दूँगा। इसमें काफ़ी बड़ है, आगे आप देखेंगे, ये आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी पिन है, तो इसको मैंने यहाँ से रोक दिया, इसको मैं यहाँ से रोक दूँगा। ये आप देख सकते हैं सेब वाला बीमा है और वीक में डाला था तो इसमें सेब लगेगा, इसको मैं छोड़ दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा ऊपर कट किया था, कितने सारे बीमे बन गए हैं। ये वाली जो है एक ज़्यादा ग्रोथ में है, और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बिल्कुल ऊपर जा रही है जहाँ को लीडर जाना चाहिए। तो जो भी लीडर वाली दिशा में जा रहे हो, पिन्ने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, उनको आप निकाल दें। तो ये हो गया। उसके बाद आप देख सकते हैं ये वाला टहना, यहाँ पर बीमा था, ये आप देख सकते हैं बीमा था। बीमे के बाद ये यहाँ से मैं इसे रोक दूंगा। ये पतली पिन है, यहाँ आगे ये और फिर से ग्रोथ में जा रहा है, तो इसको जो है मैं यहीं से बैक ले आऊँगा। आप देख सकते हैं पिछले साल भी इसको बैक किया था, फिर दोबारा से जो है ये और ग्रोथ में आ गया, तो अब मैंने इसे दोबारा से वीक पे डाल दिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं बड बन गए है, एक जो है ग्रोथ में आ गई, रिंग कट यहाँ किया था, आगे बीमे बन गए, पीछे से जो है ग्रोथ में चला गया, तो इसको मैं इस तरह से रोक दूंगा। उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाला टहना, ये भी जो है काफ़ी ग्रोथ में चला गया है, यहाँ आप देख सकते हैं। उसके बाद ये तो यहाँ बीमा था, यहाँ बीमा था, सेब नहीं लगा, तो ये जो है ग्रोथ में भाग गया। तो मैं इसे अब यहाँ से बैक कर दूंगा। इन दो में इस साल जो है फ्रूटिंग हो जाएगी। उसके बाद आप यहाँ देखते हैं, यहाँ कोई भी काटने की ज़रूरत नहीं है। ये वाली पिन है, ज़्यादा ग्रोथ में जा रही है, यहाँ मैंने फिर से इसमें इस तरह से स्टब दे दिया है। ये दोनों पिनें सेब वाली है, तो यहाँ बीमे के बाद से मैं इसे रोक दूँगा। ये अंदर को जा रहा है टहना, तो इसको जो है मैं निकाल दूँगा। उसी तरह से इसको यहाँ से निकाल देंगे। इस वाली पिन को भी मैं निकाल दूंगा, क्योंकि झाड़ ज़्यादा हो जाता है ऊपर, तो जो फ्रूट की क्वालिटी है वो नहीं बन पाती। और बाकी ऊपर से जो है मैं इसको सिंगल कर दूंगा। तीन इसमें जो है टहने हैं, ये भी मैंने निकाल दिया, इसे मैं निकाल दूंगा और इसमें मैं हेड बैक दे दूंगा यहाँ से बाहर की साइड को। तो आप देख सकते हैं ये वाला टहना हो चुका है। उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट टहना। पहले जो है एक दो साल इसमें जो प्रूनिंग है वो पुराने स्टाइल में हुई है या किसी और ने जो है की है। अब आप देख सकते हैं उसके बाद ये रोके तभी जो है ये वाली ब्रांचेज है इसमें, यहाँ से आप टहना देख सकते हैं इस तरह से। सबसे पहले यहाँ आप देख सकते हैं नीचे बीमे बन चुके हैं, तीन बीमे हैं, यहाँ बड है, यहाँ सारे में जो है अच्छी बड फॉर्मेशन हो गई है। यहाँ पर जो है मैं इसे वीक पे डाल दूंगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा भाग रहा है, आप देख रहे हैं, तो इसको मैं दोबारा पीछे ले आऊँगा यहाँ से। ये आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने बैक कर दिया। कट आप ऐसा मारे कि यहाँ पर जो पानी है वो बिल्कुल भी ना अटक, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाली ब्रांच, इसमें बड काफ़ी है, तीन चार बड है, यहाँ भी पिन है, यहाँ भी पिन है, तो इसको मैं इस वाले को यहाँ से बैक कर दूंगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ग्रोथ में है। इस तरह से ऊपर को ये टहना था तो इसलिए इसमें जो है शार्प कट मारा ताकि जो है पानी नहीं आए। और मैं जो है इसमें कभी भी जो है पेस्ट नहीं लगाता। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसको वीक में मैं डाल दूंगा। इस पिन में जो है सेब लगने वाला है, ये भी सेब वाली पिन है। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ फिर से जो है ये ग्रोथ में चला गया है। यहाँ नीचे आपको बीमा दिख रहा होगा, ये बीमा है यहाँ पर, तो मैं आगे वाली इसमें ग्रोथ में, तो इसको मैंने यहाँ से कट में कर दूंगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर बीमा है, मैंने इसको कट कर दिया। और यहाँ आप देख सकते हैं ये सेब के ही बीमे हैं, यहाँ से मैंने इसे रोक दिया। इसमें पूरा है क्योंकि निचली दिशा में है, तो कितने अच्छे बड जो है इसमें इसी साल बन गए और फ्रूटिंग वाले जो है ये बड है। उसके बाद इसको मैं यहाँ से रोक दूंगा, इसको मैं यहाँ से इस तरह से बीमा आपको दिख रहा है, इसको मैंने निकाल दिया। यहाँ पर कट मारा था, फिर से ये ज़्यादा ग्रोथ में आ गया, तो इसको थोड़ा बाहर से इस तरह से हम कट कर देंगे। उसके बाद ये जो है सेब की है, यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ बीमा था, बीमे के बाद मैंने यहाँ कट किया, दो पिनें आ गई, दोनों सेब की लग रही है, ये थोड़ी ऊपर को है तो इसको मैं निकाल दूंगा, ये नीचे को है तो इसको मैंने रहने दिया। उसके बाद ये देख सकते हैं आप वहाँ पर बीमा था, बीमे के बाद ये फिर से भागा, इसको मैं निकाल दूंगा। यहाँ पर ये सेब का बड है, एक ग्रोथ में चली गई है। बीमे के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कट मारा हुआ है, उसके बाद ये ग्रोथ में चला गया, ये सेब का पिन बन चुकी है। इसको मैं यहाँ से रोक दूंगा। बीमे के बाद ये जो है भाग गया था, उसको फिर इसको यहाँ से निकाल देंगे, इसको हम यहाँ से निकाल देंगे, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ जहाँ बाहर को आइज है, इसमें देख सकते हैं बाहर को आइज है, तो मैंने इसको यहाँ से जो है बैक कर दिया। तो ये वाला टहना भी हो गया। उसके बाद है हमारा ये वाला टहना, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे बीमा बन गया है, उसके बाद यहाँ पर बीमे बन गए, पर ये जो है ज़्यादा ग्रोथ में जा रहा है तो मैंने इसको यहाँ से कट कर दिया। उसके बाद यहाँ पर ये देख सकते हैं बहुत सारा जो है कबाड़ इकट्ठा हो गया है, पिने ही पिने हैं, इसमें बीमारी है, तो इसको जो है मैं यहाँ से रोक दूंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर सेब वाली पिन है, इसको जो है मैंने यहाँ से इस तरह से रोक दिया। जब भी नीचे से मारे तो आप कट इस तरह से मारे कि जो पानी है वो ना टिक पाए। इस तरह से अगर हम ऊपर से इसमें उल्टा करके कट मारेंगे तो इसमें जो है पानी कहीं ना कहीं टिक जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पर अच्छा जो है बड बने हैं, तीन बड बन गए और ये वाली पिन जो है ग्रोथ में चली गई। तो इसको मैं यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ थोड़ा सा बीमा है, बीमे के बाद मैंने इस तरह से इसको कट कर दिया। यहाँ पे और बड आ जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं ये जो है सेब वाली पिन है और ये ग्रोथ में जो है चला गया। यहाँ आप देख सकते हैं, इसको मैंने यहाँ से वीक में डाल दिया। उसके बाद ये आप देख सकते हैं यहाँ से ग्रोथ में जा रही है, इसको मैंने निकाल दिया। उसके बाद ये पिन्ने हैं, इनको मैं यहाँ से निकाल दूँगा इस तरह से। आप देख सकते हैं बीमे थे यहाँ, ये दोबारा ग्रोथ में आ गए तो इसको मैंने यहाँ से निकाल दिया। इस वाली को मैं यहाँ से निकाल दूँगा। ये बीमा है, ये भी आप निकाल दें ताकि जो आपका पौधा है वो ग्रोथ में चला रहे। अगर छोटा है, बीमे कम है तो इनको आप रहने दे सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाला टहना, ये वाले टहने में ये बिल्कुल जो 90 डिग्री में जा रहा है ऊपर लीडर की ओर, तो इसको मैं थोड़ा इस तरह से छोड़ दूंगा और यहाँ से जो हमने इसे बैक कर दिया। अब यहाँ देख सकते हैं यहाँ है ग्राफ्टिंग लगी हुई, ये सेब के बीमे है तो इसको मैं ऊपर से नहीं छेड़ूंगा, कोई भी जो है इसमें बीमारी नहीं है। अगर इसमें जो है पाउडरी मिल्ड्यू होती तो मैं इसको काट देता, आगे नहीं है तो मैंने इसको नहीं काटना है। उसके बाद देख सकते हैं आप ये कलम है, कलम के बाद ये वाली ब्रांच मैंने बनाई, ये 90 डिग्री में जा रहा है, इसको मैं निकाल दूंगा। बाकी इससे सिंगल कर दूंगा यहाँ से और यहाँ से जो है इसमें मैं हेड बैक दे दूंगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ से ये टहना आया, इसको जो है मैंने टहना बना दिया है इस वाले को, और ये जो है यहाँ से कलम इसकी ऊपर को चली गई, इसको मैं अब नहीं कट करूँगा। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है कितने अच्छे बड बने हुए, वहाँ बड है, यहाँ बड है, ये ज़्यादा ग्रोथ में, तो इसको मैं निकाल दूँगा। ये पिन आप देख सकते हैं अंदर की ओर जा रही है तो इसको मैंने निकाल दिया। बाकी ये छोटी छोटी पिन है, इस वाली को मैं निकाल दूंगा। ये मुझे सेब की लग रही है तो रहने दूंगा, इसको भी मैं फ़िलहाल निकाल दूंगा। इसको यहाँ से ऐसे कर देंगे, ये ग्रोथ में चाहिए मुझे पौधा, तो एक जो बीमा है ये ऊपर के तीन में निकाल दूंगा और बाकी इसमें जो है मैं यहाँ से हेड बैक दे दूंगा। ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ से जो है ये हो गया है इस साइड से। उसके बाद देख सकते हैं आप यहाँ पर फिर से ग्राफ्टिंग हुई है, इसको मैं यहाँ से निकाल दूंगा और यहाँ पर हेड बैक दे दूंगा क्योंकि इसे मुझे टहना बनाना ये वाली पिन थी। और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ जो है पाउडरी लगी हुई है, इस तरह से जो है पाउडरी वाइट वाइट सी दिखती है, अगर आपको दिखाई दे रहा होगा तो इसको मैं आगे से थोड़ा सा ऐसे निकाल दूंगा। ऊपर भी इसमें देख सकते हैं एक ब्रांच ठीक है, बाकी सब में जो है पाउडरी लगी है। तो इसको मैं जो है मैं यहाँ से, यहाँ भी इसमें रिंगे होगी, जैसे यहाँ इसकी रिंग एक यहाँ है, इसको मैंने निकाल दिया। इसको भी मैं यहाँ से बंद कर दूंगा क्योंकि इसमें बीमारी है। बाकी एक और ब्रांच है इसमें कहीं ऊपर होगी, ये आप देख सकते हैं। इन दो को मैं निकाल दूंगा यहाँ से इस तरह से। ये आप देख सकते हैं ऊपर ये साफ़ है तो इसको मैंने रहने दिया, ये ग्राफ्टिंग है तो मैं इसको ज़्यादा नहीं छेड़ूंगा। उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाला टहना, इसको मैं निकाल दूंगा क्योंकि यहाँ से ग्रोथ में जा सकता है। ये है, इसकी दोनों बीम में मैंने निकाल दिए और यहाँ से जो है इसमें हेड बैक में दे दूंगा। ये यहाँ से हो गई।
तो ये वाली ब्रांच भी हो चुकी है। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं लीडर से ये टहना था, टहना मुझे बनाना है और यहाँ बीमा आ चुका है। तो इसमें जो है हम यहाँ पर थोड़ा इस तरह से इसको कट कर देंगे। जो इस साल की बीमे की पीछे की थोड़ी सी पिन है उसमें कट कर देंगे तो शायद यहाँ से टहना आ जाए। और इसको यहाँ से निकाल दूँगा, इसको यहाँ से निकाल दूँगा। इसमें जो है थोड़ी हैवी हेड बैक मैंने दे देनी है ताकि जो है मोटा थोड़ा जो है टहना यहाँ से आए। ये भी जो है आप देख सकते हैं लीडर के साथ है। उसके बाद है ये वाला टहना, ये पिन आप देख सकते हैं, लग रहा है ऐसे कि सेब होगा पर इसमें नहीं लगेगा और बिल्कुल ऊपर है तो बहुत तेज़ी से जो है ये भाग जाएगी। ये भी निकाल दूंगा मैं क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा ग्रोथ है, इसको भी मैं निकाल दूंगा। काफ़ी बड़ी पिन है और ये इनको ऊपर से दोनों को निकाल के इसमें जो है मैं थोड़ी सी हेड बैक ऊपर दे दूँगा। यहाँ से बाहर को आई थी, ये आप देख सकते हैं बाहर आई थे, यहाँ से मैंने इसमें कट दे दिया तो यहाँ से होगी। फिर है ये वाला टहना, ये आप देख सकते हैं यहाँ से पीछे से इसमें बड है, यहाँ बड है, यहाँ से जो है एक बड बन चुका है। ये जो है ज़्यादा ग्रोथ में, तो इसमें हल्का इस तरह से मैं कट कर दूंगा। ये आप देख सकते हैं कट कर दिया। यहाँ पर जो है बड आ जाएंगे। ये बिल्कुल खड़ी जा रही है तो मैंने इसको निकाल दिया। इसको मैं यहाँ से निकाल दूँगा और इसको मैं जहाँ बाहर आई थे वहाँ से कट कर दूँगा। तो ये वाला टहना भी जो हमारा हो चुका है। उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाला टहना बड आप इसमें देख सकते हैं और वहाँ आप देख सकते हैं इसमें जो है आगे पाउडरी की दिक्कत मुझे लग रही है तो इसको मैं यहाँ से बैक कर दूंगा। एक बीमा यहाँ अच्छा बना, यहाँ देख सकते हैं आप सात आठ बीमे अच्छे से बने हुए हैं। यहाँ पर बड ही बड है, यहाँ आप बड देख सकते हैं। यहाँ ये ग्रोथ में चली गई तो इसको मैं इस तरह से कट कर दूंगा। ये आप देख सकते हैं यहाँ से कट कर दिया। ये भी है ज़्यादा ग्रोथ में तो इसको थोड़ा बाहर से मैंने इस तरह से कट कर दिया। इसकी जो यहाँ से बैक कर दूंगा मैं, ऊपर की जितने भी पिन्ने हैं इनको जो है मैं निकाल दूंगा। बाकी इसमें जो है आगे हम हेड बैक दे देंगे। ये आप देख सकते हैं ये वाला बीमा भी जो है मैं निकाल दूंगा, इसको मैं निकाल दूंगा और जहाँ बाहर वाली आइज़ है वहाँ से जो है मैं इसमें कट दे दूंगा। नज़दीक से दिया है मैंने क्योंकि इसमें जो है ग्रोथ नहीं है, ग्रोथ सेब इसमें काफ़ी थे लगे हुए। तो उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाली ब्रांच है, इसमें बड आपको दिख रहे हैं कितने अच्छे, ये ज़्यादा ग्रोथ में तो इसको मैंने निकाल दिया। एक बीमा यहाँ पर छोटा सा बन चुका है, बाकी ऊपर को इसमें ये है, आप तीन देख सकते हैं इसमें इस तरह के जो है ये तीनों हैं। इसको मैं निकाल दूंगा क्योंकि ये बिल्कुल अंदरली साइड को जा रहा है लीडर की ओर। इसको मैं यहाँ से निकाल दूंगा, ये आप देख सकते हैं। और इस वाले को मैं यहाँ से जो है निकाल दूंगा, ये आप देख सकते हैं। और ऊपर से जो है इसमें हेडबैक दे दूंगा मैं थोड़ी नज़दीक, क्योंकि इसमें जो ग्रोथ है वो कम है, आप देख सकते हैं।
उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाली ब्रांच, ये जो बहुत दूर है, है पर सेब की पिन है, तो मैं फ़िलहाल इसको निकाल दूँगा। अगर आपके कम है बीमे तो आप रहने दें। यहाँ पर पीछे बीमा बन गया है तो मैंने यहाँ से इसको रोक दिया। बाकी ऊपर इसमें जो अंदर को जा रही है इस साइड के लिए लीडर की ओर, उसको मैं निकाल दूँगा, पीछे वाली को भी निकाल दूँगा, जो भी बड़ी पिन है उनको मैं निकाल दूँगा। इतनी छोटी छोटी पिनें आप रखें जो सिर्फ छः या सात इंच की है। तो इसको मैं नीचे खींच लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले है ये वाली, इसको मैंने निकाल दिया। उसके बाद है ये, इसको भी मैं थोड़ा बाहर से निकाल दूँगा। उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाली है, इसको भी मैं यहाँ बीमा था, बीमे से ये भाग गई तो ये मैंने इसमें छोटा सा रख दिया। बाकी आप आगे देख सकते हैं, इसको मैं निकाल दूँगा। ये यहाँ बीमा है, इसको मैं निकाल दूँगा और इसमें जो है ऊपर हेड बैक दे दूँगा। तो ये यहाँ से ये वाला टहना भी जो है हो चुका है, आप देख सकते हैं। बाकी ऊपर से मैं आपको दिखाता हूँ किल्टे पे चढ़ के। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं आप, मैं किल्टे पे चढ़ गया हूँ, इसको मैं यहाँ से निकाल दूंगा। बाकी इसमें बड ठीक है, इस वाली पिन को यहाँ से निकाल देगी, ये ग्रोथ कम है, ये जो बीमे हैं इन्हें मैं निकाल दूंगा और यहाँ थोड़ी नज़दीक इसमें हेड बैक दे दूंगा क्योंकि ग्रोथ जो है बहुत ज़्यादा कम है। उसी तरह से आप अगला टहना देख सकते हैं, ये वाला, ये यहाँ, तो इसमें यहाँ से मैं कट कर दूंगा एक, जहाँ ये पिन है क्योंकि अंदर को है। उसके बाद देख सकते हैं आप ये ऊपर, यहाँ से मैं इसको निकाल दूंगा, इसको भी मैं निकाल दूंगा ताकि सेब ना लगे, और यहाँ से बाहर के लिए हेड बैक मैंने दे देनी है। तो ये वाला टहना भी हो चुका है। उसके बाद देख सकते हैं आप ये वाला टहना यहाँ, इसको मैं निकाल दूंगा इस तरह से, आप देख सकते हैं ये पिन जो है मैंने इसकी निकाल दी, इसको मैं निकाल दूंगा यहाँ से, और इसमें जो है बाहर को जहाँ भी आई जाए वहाँ से हेड बैक मैंने इसमें दे दी है। ये आप देख सकते हैं ये पिन नीचे है एक बिल्कुल खड़ी जा रही है, तो इसको मैंने जो है निकाल दिया। तो ये वाला टहना भी हो गया। उसके बाद आप देख सकते हैं वहाँ पर इसको ये वाले टहने, इसमें जो है ये पिन ज़्यादा ग्रोथ में है, पिछली भी कट किया था फिर और कट आ गए, नीचे वाली छोटी है और बाहर को है। फिर उसके बाद देख सकते हैं आप यहाँ ऊपर इसको जो है मैं यहाँ से निकाल दूँगा, ये बीमा भी मैं निकाल दूँगा, ये सेब का मुझे लग रहा है, और यहाँ से जो है मैं इसमें हेड बैक इस तरह से दे दूँगा, ये आप देख सकते हैं। तो ये वाली ब्रांच भी जो है हो चुकी है। उसके बाद हमारी ये बचती है ये वाली ब्रांच, इसमें नीचे से कुछ नहीं है, ऊपर से इसमें जो है मैं इस तरह से हेड बैक दे दूँगा और जो नज़दीक वाले बीमे हैं एक दो उनको निकाल दूँगा। फिर देख सकते हैं आप लीडर के साथ टहने बनाने हैं हमें, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लीडर है, इसे टहना बनाना है, ये वाला जो ब्रांच है तो ये वाला बीमा मैं इसका निकाल दूंगा क्योंकि ये जो ग्रोथ में बिल्कुल भी नहीं है और यहाँ इसमें बीमा है आगे भी, तो इसमें मैंने हेडबैक नज़दीक दे दी ताकि ये जो है ब्रांच में कन्वर्ट हो सके। उसके बाद देख सकते हैं आप यहाँ लीडर को मैं जो है खींच लेता हूँ, ये आप देख सकते हैं।
तो ये वाली जो ब्रांच है, ये ज़्यादा जो है आप देख सकते हैं ग्रोथ में है और खड़ी जा रही है तो इसको मैं थोड़ा बाहर से कट कर दूँगा। उसमें मैं नज़दीक बिल्कुल बीमा है वो हेड बैक दे दूँगा ताकि वहाँ से नई ब्रांच बने। इसमें भी यहाँ ब्रांच बनानी है, नज़दीक यहाँ ब्रांच नहीं चाहिए तो ऊपर की जो है मैं चारों निकाल दूँगा, ये आप देख सकते हैं। और इसमें जहाँ परे को टहना चाहिए मुझे तो पल्ली साइड को जो है मैंने हेड बैक दे दी है। तो ये आप देख सकते हैं, ये हो गया हमारे लीडर इसका। अब दो ब्रांचेज रही है, उनको जो है मैं लंबी कैंची से ही काट सकता हूँ क्योंकि वहाँ से उसे खींचना थोड़ा मुश्किल है। ये आप देख सकते हैं इस साइड को तो ये खैर मुड़ जाएगी, ये आप देख सकते हैं। बाहर को जो है टहना टूटने का डर रहता है, अंदर को इतना नहीं टूटता। तो ये आप इसको निकाल दूंगा मैं, इसको निकाल दूंगा और यहाँ से जो है मैंने हेड बैक इसमें बाहर दे दी। एक अंदर को ब्रांच है उसको मैं निकाल दूंगा दूसरी कैंची से, ये आप देख सकते हैं। बाकी नीचे एक ब्रांच बची है, ये जो है दोनों कलमे हैं। अब बची है हमारे पास सिर्फ एक ब्रांच, ये वाली, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ब्रांच है। तो इसको मैं यहाँ से निकाल दूंगा, इसको मैं यहाँ से निकाल दूंगा और इसमें बाहरली साइड को जो है हेड बैक मैंने दे दी है। तो आप देख सकते हैं ये जो प्लांट है ऑलमोस्ट हो चुका है। ऊपर बस इसमें दो बड़ी पिन्ने आपको दिख रही होगी वहाँ पर, वो बची है, बाकी जो है प्लांट पूरा हो चुका है। अब मैं आपको इसको दिखा दूँ कि इसमें कितने ज़्यादा बड है, क्योंकि कुछ दो चार ज्ञानी लोग जो है कमेंट इसमें करते हैं कि तुम्हें खुद कटिंग नहीं आती, हमें क्या सिखाओगे, या कि अभी तुम्हें बहुत ज़्यादा टाइम है। तो मैं इस तरह के लोगों को ऐसे ब्लॉक कर देता हूँ। फिर भी मैं आपको दिखा दूँ कि इसमें बड की आप देख सकते हैं, कोई भी जो है कमी इसमें नहीं है। यहाँ से आप देख सकते हैं आठ साल का ये प्लांट है और बड इसमें आप देख सकते हैं कितने जो है ज़बरदस्त इसमें बड है। दो बॉक्स के जो बड इसमें है, पर इतने ज़्यादा इसे मैं अभी नहीं लूँगा। एक जो बड़ी पेटी होती है वो भी इसमें काफ़ी है, सिलेक्टेड माल ही जो है इसमें रखा जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं जो कितने ज़्यादा बड है। आप इसे जूम करके भी देख सकते हैं, अगर आप देखना चाहें तो आप इसे देख लीजिए। और इसे जो मैं ही प्रोन करता हूँ और, और इसकी जो हाइट है लगभग तेरह या चौदह फुट जो है इसकी हाइट जा चुकी है आठ साल में। आप देख सकते हैं इस साल थोड़ा कम ज़्यादा इस कम इसमें हेड बैक दिया क्योंकि ग्रोथ जो है कम थी। बाकी ये जो दो मैंने जिसमें पत्तियाँ दिख रही है आपको, ये जो है ग्राफ्टिंग है। तो दोस्तों उम्मीद करेंगे आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह के जो वीडियो है आप लोगों तक पहुंचते रहे। आप हमें इंस्टा फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।